नमस्कार सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसे कि आज मैं आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को बताने वाला हूं कि पूरे बिहार में जो कोरोना के कारण आंगनबाड़ी केंद्र बंद है उनको दोबारा संचालन करने हेतु icds विभाग से पत्र जारी हो चुका है। तो आपको इस पत्र के माध्यम से बताऊंगा कि जो आंगनबाड़ी संचालन है कब से कब तक किया जाएगा और जो आंगनबाड़ी केंद्र खुलेंगे उसके साथ जो बच्चों की उपस्थिति रहेगी वो कितने बच्चों की उपस्थिति रहेगी आंगनबाड़ी केंद्र खुलने के बाद, और इसके लिए जो मार्गदर्शिका है वो किस प्रकार से आपको उन सभी मार्गदर्शिका को फॉलो करना है। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा, जिसमें कि बताए गए मार्गदर्शिका को आपको फॉलो करना है, उसके बाद ही आपको आंगनबाड़ी केंद्र संचालन करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, हम आपके लिए नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जैसे कि आप लोग यहाँ पे पत्र जो देख रहे हैं 21/10/2021 यानी कल शाम को इस पत्र को जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है तिरपन अठारह। ये जो है देख सकते हैं कि इस पत्र में यहाँ पे मेंशन किया गया है कि ये पत्र अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग इस पत्र की जो सारी जानकारी है वो आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। इस पत्र को भेजने वाले हैं निदेशक icds और इस पत्र को सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को भेजा गया है, यानी कि पूरे बिहार में ये पत्र सामान्य रूप से लागू होंगे। और इस पत्र का जो विषय दिया गया है यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे आंगनबाड़ी केंद्र संचालन करने के संबंध में। तो आंगनबाड़ी केंद्र को कैसे संचालन करना है, महाशय उपर्युक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि दिनांक 24/9/2021 को आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में आंगनवाड़ी केंद्रों को खोले जाने की स्वीकृति के आलोक में आंगनवाड़ी केंद्रों के संचालन हेतु चेकलिस्ट एवं मार्गदर्शिका के आलोक में दिनांक 25/9/2021 से आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों को प्रतिदिन मात्र गर्म पका भोजन यानी हॉट कुक मील उपलब्ध कराया जाएगा। यानी कि जो 25/9/2021 यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो मेंशन किया गया है जो हॉट कुक मील है गर्म पकाया भोजन, वो 25/9/2021 से ही लागू हो गई है तथा दिनांक 15/11/2021 से आंगनवाड़ी केंद्रों पर पूर्व की भांति की जाने वाली सभी गतिविधियों का संचालन प्रारंभ किया जाएगा। यहाँ पे आप लोग डेट याद रख लीजिएगा, 15/11/2021 से आंगनबाड़ी केंद्र खुल जाएंगे। आंगनबाड़ी केंद्रों को खोले जाने के पश्चात जो पूर्व में गतिविधियां आपके आंगनबाड़ी केंद्रों पर की जाती है वो गतिविधियां की जाएंगी।
केंद्र संचालन अवधि नवंबर 2021 से 31 मार्च 2022, यानी कि ये जो नवंबर 2021 और 31 मार्च 2022 का जो समय है उसमें 10 बजे अपराह्न से लेकर 2 बजे पूर्वाह्न तक निर्धारित की जाएगी। यानी कि 10 बजे से आपको आंगनवाड़ी केंद्र खोलने हैं, जो कि 2 बजे तक आपको आंगनवाड़ी केंद्र संचालन करने हैं। अतएव निर्देशित किया जाता है कि अपने जिला अंतर्गत सभी आंगनवाड़ी केंद्रों को ससमय संचालन करना सुनिश्चित किया जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो ये लेटर है, फाइनली लेटर आ चुका है icds विभाग की तरफ से कि जो आंगनवाड़ी केंद्र है उसको संचालन करने हेतु पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस जो फाइनल डेट यहाँ पे निर्धारित किया गया है। जो आंगनवाड़ी केंद्र संचालन होंगे, जो आप लोग गतिविधियाँ करती हैं, इससे पहले आप लोग आंगनवाड़ी केंद्र संचालन करती थी, उसी प्रकार से आपको जो आंगनवाड़ी केंद्र है वो संचालन करना है। तो चलिए अब जो इस पत्र के साथ संलग्न करके जो पत्र भेजा गया है जिसमें जो मार्गदर्शिका है उसको आप लोग फॉलो करना है। चलिए मैं आपको वो पत्र भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि खंड एक जो इस पत्र के साथ संलग्न किया गया है कि कोविड संक्रमण 19 के कारण बंद आंगनवाड़ी केंद्रों को खोलने हेतु जो मार्गदर्शिका है उसको आपको फॉलो करना है। चलिए जो इसमें जो महत्वपूर्ण दिशा निर्देश है मैं उसको आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि इस दौरान आंगनवाड़ी केंद्रों का संचालन हेतु निम्न मार्गदर्शिका का पालन किया जाएगा। देख सकते हैं पहले नंबर में दिया गया है, प्रत्येक दिवस को आंगनवाड़ी केंद्रों पर बच्चों की उपस्थिति इस तरह से सुनिश्चित की जाएगी कि सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को तीन से पाँच वर्ष के बच्चे तथा मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को पाँच से छः वर्ष के बच्चे आंगनवाड़ी केंद्र पर उपस्थित रहेंगे। किसी भी आंगनवाड़ी केंद्र पर कुल क्षमता की 50 प्रतिशत से अधिक उपस्थिति नहीं होगी। यानी जब आंगनबाड़ी केंद्र खुलेंगे तो बच्चों की जो उपस्थिति रहेगी वो 50 प्रतिशत रहेगी और जो बच्चों का रूटीन है जैसे कि सोमवार से लेकर शनिवार तक इस प्रकार से आपको फॉलो करने हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही लंबा चौड़ा लिस्ट है, सभी लिस्टों को बताने में समय लग जाएगा। जो महत्वपूर्ण निर्देश है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या-क्या फॉलो करने हैं। जैसे जैसे कोरोना गाइडलाइंस को पालन करना है, समय समय पर साबुन से हाथ वगैरह धोना है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप लोग इस पूरे गाइडलाइंस को पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या गाइडलाइंस का पालन करना है। नीचे यहाँ पे दिया गया है प्रत्येक दिवस को आंगनवाड़ी केंद्र पर तीन समूह में बच्चों की उपस्थिति की जाएगी। पहले देखिए यहाँ पे तीन से चार वर्ष, फिर चार वर्ष से पाँच वर्ष एवं पाँच वर्ष से छः वर्ष के एक एक पाली में बच्चों को गर्म पका भोजन उपलब्ध कराया जाएगा।
जैसे कि जो गर्म पका भोजन है वो बच्चों को तीन पाली में उनको दिया जाएगा। तीन वर्ष से चार वर्ष की एक पाली, चार वर्ष से पाँच वर्ष की दो पाली और तीसरी पाली है पाँच वर्ष से लेके छः वर्ष के बच्चों को। तो इस प्रकार से जो गाइडलाइंस है उनका आपको ध्यान में रखते हुए आंगनवाड़ी केंद्रों का संचालन करना है। तो उम्मीद करता हूं कि आंगनबाड़ी संचालन हेतु जो भी गाइडलाइंस है उसके बारे में हमने आपको जानकारी दे दिया है। वीडियो आप सभी को कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने आंगनबाड़ी के अन्य ग्रुप में शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।